जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, शरद पूर्णिमा का दिन बेहद शुभ होता है। अश्विन मास की पूर्णिमा को शरद पूर्णिमा कहते हैं। इस दिन चंद्रमा से निकलने वाली किरणें अमृत की तरह होती हैं। इस दिन चंद्रमा सोलह कलाओं से परिपूर्ण होता है। दोस्तों, यह अमृत वर्षा वाली रात व्यक्ति के सभी दुख और दरिद्रता को नष्ट कर देती है। समुद्र मंथन के दौरान देवी लक्ष्मी का प्राकट्य हुआ था, इसलिए इस दिन का महत्व और भी बढ़ जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस रात को माँ लक्ष्मी धरती पर आती हैं और हर घर में विचरण करती हैं। इसलिए इस रात महालक्ष्मी की पूजा कर रात्रि जागरण करना धन और समृद्धि को बढ़ाने वाला होता है। आपको बता दें कि यह रात इतनी सुंदर और रमणीय होती है कि इस रात को देखने के लिए देवता भी स्वर्ग से धरती पर आते हैं। दोस्तों, शरद पूर्णिमा की रात माँ लक्ष्मी घर घर जाकर सबको वरदान देती हैं और जो सोता रहता है वहाँ से लक्ष्मी दरवाजे से ही वापस चली जाती हैं। इस दिन देवी लक्ष्मी की पूजा करने से सभी कर्जों से मुक्ति मिलती है। इस रात को माता लक्ष्मी के नाम का जागरण करना चाहिए। इससे देवी लक्ष्मी बेहद प्रसन्न होती हैं और आशीर्वाद देती हैं। इसलिए इसे कोजागरी पूर्णिमा यानी जगने वाली रात कहा जाता है। आपको बता दें कि इस रात को खीर बनाकर खुले आसमान के नीचे रखी जाती है और सुबह प्रसाद स्वरूप पूरे परिवार में बांटी जाती है। ऐसा कहा जाता है कि चंद्रमा से इस रात को अमृत बरसता है। कहते हैं कि इससे निरोगी काया की प्राप्ति होती है। आपको बता दें, माँ लक्ष्मी को भी खीर बहुत पसंद है, इसलिए इस रात को माँ लक्ष्मी को खीर का भोग अवश्य लगाएं। और साथ ही साथ आप श्री सूक्त, कनक धारा और विष्णु सहस्त्रनाम का भी पाठ करें। इससे आपको माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलेगा। दोस्तों, इस दिन खीर का महत्व बहुत अधिक होता है, लेकिन वहीं कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो आपको शरद पूर्णिमा के दिन नहीं खानी चाहिए, वरना माँ लक्ष्मी रूठ जाती हैं। आपको बता दें कि शरद पूर्णिमा के दिन किसी भी तरह की खट्टी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, जैसे नींबू, इमली, आमचूर, टमाटर, संतरा, अंगूर आदि। दोस्तों, शरद पूर्णिमा के दिन खट्टी चीज़ें ना खाएं, खासकर जिन व्यक्तियों ने व्रत रखा है, क्योंकि माँ लक्ष्मी को खट्टी चीज़ें बिल्कुल भी नहीं पसंद हैं।
इसके अलावा आप शरद पूर्णिमा वाले दिन घर के किसी भी सदस्य को मांस, मछली का सेवन भी नहीं करना चाहिए और ना ही घर का कोई व्यक्ति शराब का सेवन करे। और इसके अलावा इस दिन प्याज लहसुन का प्रयोग भी नहीं करना चाहिए। किसी भी प्रकार का तामसिक भोजन ना करें, अन्यथा आप माँ लक्ष्मी को क्रोधित कर सकते हैं। दोस्तों, इस दिन सिगरेट, तंबाकू या किसी भी तरह का नशा वर्जित होता है। ऐसे घर में माँ लक्ष्मी कभी भी प्रवेश नहीं करती हैं। और जिस व्यक्ति ने शरद पूर्णिमा का व्रत रखा है उसे पूरा दिन अन्न ग्रहण नहीं करना चाहिए। आप चाहें तो दिन में जल और फल ग्रहण कर सकते हैं या फिर शाम के समय लक्ष्मी पूजन और चंद्रमा को अर्घ्य देने के बाद फलाहारी भोजन जैसे सिंघाड़ा या कुट्टू के आटे की पूड़ी का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन आप भूल कर भी इस शुभ दिन पर अन्न ग्रहण ना करें। आप अगले दिन सुबह ही पूजा के बाद व्रत का पारण करें। आपको बता दें कि शरद पूर्णिमा के दिन काली उड़द की दाल का प्रयोग भी नहीं करना चाहिए। जितना हो सके इस दिन सफ़ेद चीज़ों का सेवन करें, जैसे दूध, दही, शक्कर, चावल आदि, क्योंकि सफ़ेद चीज़ों का संबंध चंद्रमा से होता है। इसलिए शरद पूर्णिमा के दिन सफ़ेद चीज़ों का सेवन करने से माँ लक्ष्मी और चंद्रदेव की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, शरद पूर्णिमा के दिन आप अपने खान पान पर ध्यान रखकर भी माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।